कि आजी एक दिन की स्रीनगर की आत्राफर में हाया और आने के बाद यहां तद सेक्यूर्टी सिच्वेशन को रिव्यू किया है और साथी साथ स्टेट गवर्मेंट के द्वारा जो और सेंटर द्वारा जो भी प्रोजेक्ट्स और इनिसियेटिव्स लिए गए है उसकी भी मैंने की है सबसे पहले तो यहां की स्टेट गवर्मेंट को कांगुचलेट करना चाहूंगा कि अर्वन लोकल वाडिस के जो एलक्संत हैं बहुत इस फेयर और ट्रांस्पेरेंट वे में कराने में कामियाबी हासिल किये और मुझे यह जानकारी प्राप्त हुई है कि अलक्संत के दोरान कहीं पर किसी प्रकार का कोई वाइलेंस नहीं होने पाए और मैंने हमानता हूँ कि अर्वन लोकल वाडिस के बाद अब जम्रू कास्मीर में पंचायत के भी चुनाव होने वाले है यह पंचायत पीसफुल मैनर में हूँ इसके लिए इस्टेट गौवर्मेंट यहां की वाजिब और मुकमल विवस्था करे इसकी भी चर्चा हुई है और वावियोस्था की जा रही है और इस प्रकार के जो अर्वन लोकल वाडिस के चुनाव होए हैं और जो पंचायतों के चुनाव होने वाले हैं मैं समझता हूं कि यह जम्रू कास्मीर की हिस्ट्री में एक गौवर्मेंट के दुआरा उठाया गया कि इस हिस्टॉरिकल कंतरने की कुशिच की जा रही है मसित इसका नतीजा यह जै कि कि जम्रू कैसमी के हर गाओं पंचायत के लिकास के लिए हर साल is कम से कम साच से लेकर स Commिदट शुक्र लाग और कि कि खर्च किये बिडिवी हुआ ही है स्वयम पंचायत खर्च करेगी सर्वंच खर्च करेगा और साथी साथ उस पंचायब के सभी सबस से उसे खर्च कर सकेंगे झाल